नमस्ते दोस्तों, welcome back to VUSport. Continue रखेंगे वर्ल्ड कप के प्रीव्यूज एंड ये प्रीव्यू है netherlands और nepal के मैच का, जो कि सेकंड मैच होगा ग्रुप डी का। श्रीलंका और साउथ अफ्रीका का मैच है पहला match, but at the time of recording this video वो मैच अभी तक नहीं हुआ है। इस वेन्यू पे जो पिछला गेम खेला गया था वो था यूएसए वर्सेस कनाडा, जो कि काफ़ी हाई स्कोरिंग गेम था। एरन जोन्स ने डिवास्टेटिंग नॉक खेली थी ऑफ 94 not out and यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये दोनों टीम्स भी सिमिलरली कुछ हमें ज़्यादा स्कोर यहाँ पे बनाकर देंगी। राइवलरी की टिल डेट बात करें तो 13 कंप्लीटेड टी ट्वेंटीज़ खेले हैं आपस में, जहां netherlands 8 जीती है, जिसमें से पिछले 5 में से 3 भी netherlands ही जीती है। एंड इसके अलावा जो 3 मैच की टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सीरीज हुई थी nepal के साथ फेब मार्च इसी साल में, वो भी netherlands ही जीत कर आ रही है। तो जाहिर सी बात है Netherlands will start off as favourites unless जो मैच विनर्स हैं nepal के जैसे पोदेल या फिर एरी कुछ कमाल कर जाते हैं। तो प्रॉबेबल 11 की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पहले देखते हैं netherlands का प्रॉबेबल 11। तो खेलते हुए देखेंगे Max O'Dowd, Michael Levitt, Vikramjit Singh, Bas de Leede, Sybrand Engelbrecht, Scott Edwards इनके कैप्टन और wicket keeper, Teja Nidamanuru, Logan van Beek, Tim Pringle, Van Meekeren और विवियन किंगमा। nepal की बात करें तो कुशल भूर्तल, आसिफ शेख इनके विकेट कीपर, रोहित पटेल इनके कैप्टन, गुलशन झा, कुशल मल्ला, दीपेंद्र सिंह एरी, संदीप जौरा या फिर अनिल कुमार शाह में से कोई एक, केसी करण, सोमपाल कामी, ललित राजवंशी और अविनाश बोरा खेलते हुए दिखने चाहिए। वेन्यू की बात करते हैं दोस्तों, तो ये मैच होगा ग्रैंड प्रेरी स्टेडियम डालस में, जहां पे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर पिछले 5 टी ट्वेंटीज़ का 160 का देखा गया, बट जैसे मैंने आपको बताया जो यूएसए वर्सेस कनाडा का पहला मैच हुआ था वर्ल्ड कप का, काफ़ी हाई स्कोरिंग था। Bat first versus bat second की अगर मैं बात करूं तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए 3 बारी टीम जीती है यहाँ पे। एंड पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो पेस फ्रेंडली कंडीशंस रही हैं, 68% ओवर्स डाले हैं पेसर्स ने, बट निकाली हैं 74% विकेट्स। अब इससे पहले कि हम सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स डिस्कस करें, आपको बता दूं कि वर्ल्ड कप में बहुत सारे मैचेस हैं, पूरे एक महीने का ये टूर्नामेंट है एंड VUSport पर अवेलेबल है पूरे 1 मंथ का पैक भी, जो कि है केवल 299 रुपीज़ में। पूरे साल का पैक भी है 999 का, तो जो भी आपको पसंद है वो पैक ले सकते हो। VUSport की ऐप का जो Download Link है वो है पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन। रिकॉर्ड इन टी ट्वेंटीज़ की बात करते हैं दोस्तों इस साल की, तो पहले देखते हैं netherlands के बैटर्स का रिकॉर्ड। तो यहाँ माइकल लेविट ने बनाए सबसे ज़्यादा रन, 388 रन बनाए हैं 43 की एवरेज से 9 इनिंग्स में, एंड केवल इन्हीं की एक सेंचुरी आई है इस साल। बैस डी लीडे ने बनाए 270 रन 11 इनिंग्स में, मैक्स ओ'दाउद 205 रन बना चुके हैं 8 इनिंग्स में। एंगलब्रेट ने बनाए हैं 36 की एवरेज से 182 रन 6 इनिंग्स में, स्कॉट एडवर्ड्स ने 144 रन बनाए हैं। इनके बॉलर्स में लोगन वैन बीक ने 22 विकेट्स निकाली हैं, ब्रिलियंट स्ट्राइक रेट रहा है 12 का। टिम प्रिंगल ने 12 निकाली है अलॉन्ग विद विवियन किंगमा, दोनों का ही स्ट्राइक रेट रहा है 17 का। आर्यन दत्त 7 विकेट्स निकाल चुके हैं बैस डी लीडे के साथ।
नेपाल के बैटर्स में रोहित पौडेल ने बनाए सबसे ज़्यादा रन 37 की एवरेज से 628 रन बनाए 21 इनिंग्स में, एक सेंचुरी भी लगाई है, तीन बारी हाफ सेंचुरी। दीपेंद्र सिंह एरी ने 30 की एवरेज से 360 रन बनाए हैं 16 इनिंग्स में। आसिफ शेख ने 335 रन बनाए हैं, वहीं कुशल मल्ला ने एक रन कम 334 बनाए हैं 17 इनिंग्स में। इनके बॉलर्स में करण केसी ने निकाली सबसे ज़्यादा विकेट्स, 15 विकेट्स हैं इनके नाम, 14 विकेट्स निकालने वाले बड़े सारे लोग हैं इस साल। अविनाश बोरा, दीपेंद्र सिंह एरी, कुशल भूर्तेल, सोमपाल कामी, सबने ही 14-14 विकेट्स निकाली हैं। इसके अलावा कुशल मल्ला 12 विकेट्स निकाल चुके हैं, स्ट्राइक रेट रहा है 15 का। तो दोस्तों हो गई रिकॉर्ड्स की बात। अब हम बनाएंगे अपनी बेस टीम जो हम बनाएंगे Fantasy Akhada पे, जहां पे चल रहा है जीरो कमीशन कार्निवल, यानी कि थर्टीथ मई से शुरू हो गया, ट्वेंटी नाइन्थ जून तक चलेगा। एंड इसके बीच अगर आप 75 से 132 मैचेस खेलते हो Fantasy Akhada पे एंड मिनिमम मैच का इन्वेस्टमेंट रखते हो दस हज़ार का, तो आपको 75% कमीशन मिलेगा। बट वहीं अगर आप मिनिमम मैच का इन्वेस्टमेंट 1 लाख तक रखते हो तो 100% कमीशन आपको मिलेगा। तो Fantasy Akhada का लिंक भी है पिन कमेंट में, डिस्क्रिप्शन।
ये लोएस्ट कमीशन के फर्जी दावे बहुत जगह सुने होंगे, है ना? पर कभी इंडिया के फैंटेसी स्पोर्ट्स का असली अखाड़ा देखा है? वहां पे टीम बनाई है? आओ खेलो Fantasy Akhada पर, खुद देखो लोएस्ट कमीशन और हाईएस्ट अर्निंग क्या होती है। जल्दी Fantasy Akhada app डाउनलोड करो और जीतो।
बेस टीम में चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में लेके जाएंगे स्कॉट एडवर्ड्स को, जो कि है netherlands के मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे। कैप्टन है netherlands के, काफ़ी कंसिस्टेंट रन स्कोरर भी हैं मेजर टूर्नामेंट्स में, irrespective of his form. ICC ODI World Cup qualifiers में जो लास्ट ईयर हुए थे 63 का इनका एवरेज रहा था एंड 37 रहा था मेन टूर्नामेंट में। ये बैटिंग नीचे करते हैं, आसिफ शेख ओपन करते हैं नेपाल के लिए। अगर आप सेफ जाना चाहते हैं तो आप आसिफ शेख को रख सकते हैं, बट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वैन बीक या किंगमा में से इनिशियल ओवर्स में कोई विकेट ऊपर से निकाल सकता है, and that is why we have preferred Edwards in the wicket keeping section. Plus आपको पॉइंट्स भी देंगे कीपर वाले। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे कुशल भूर्तेल के साथ जाएंगे जो कि नेपाल के ओपनर हैं, प्लस लेग ब्रेक बॉलिंग भी प्रोवाइड करते हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में 185 रन बनाए थे पांच इनिंग्स में 37 की एवरेज से, एंड जो इनकी पिछली सीरीज थी वेस्ट इंडीज ए के साथ, उसमें भी चार इनिंग्स में चार विकेट्स लेकर आ रहे हैं। बॉलिंग स्ट्राइक रेट इनका 24 में रहा है केवल 14 का। दोनों बैटिंग बॉलिंग से कंट्रीब्यूट करेंगे, ओपन करेंगे एंड कपल ऑफ ओवर्स भी डालते हुए आपको बॉलिंग से दिखेंगे। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो छह इनिंग्स में 233 रन है इनके नाम 39 की एवरेज से। नेक्स्ट होंगे माइकल लेविट, netherlands के ओपनर हैं। अभी तक केवल नौ टी ट्वेंटीज ही खेले हैं, ओपनिंग करते हैं, कंसिस्टेंट रन स्कोरर रहे हैं अभी तक। रिकॉर्ड की बात करें टी ट्वेंटीज में तो नौ इनिंग्स में 388 रन बनाए 43 की एवरेज से, इसमें ऑलरेडी एक सेंचुरी मार चुके हैं, दो बारी हाफ सेंचुरी। अगले होंगे मैक्सो दाऊ जो कि netherlands के लिए दूसरे ओपनर रहेंगे, अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, एटलीस्ट 20 रन तो अपने पिछले छह टी ट्वेंटी इनिंग्स में इन्होंने बनाए ही बनाए हैं। रीसेंट फॉर्म अगर आप देखोगे पिछले छह मैचेस की तो आप देखोगे सब में इन्हें अच्छी खासी स्टार्ट मिली है। नेक्स्ट होंगे रोहित पुदेल जो कि है नेपाल के लिए नंबर तीन या चार पर आने वाले, प्लस ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी प्रोवाइड करेंगे। कैप्टन है नेपाल की टीम पे, हो सकते हैं क्रूशियल पोजीशन नंबर तीन पे बैटिंग करते हुए दिखे, plus a couple of overs भी डालते हुए दिख सकते हैं। एक्सेप्शनल सीरीज रहा था with the bat West Indies A के अगेंस्ट, जहाँ पे तीन इनिंग्स में 112 रन बनाए, 71 not out रहे और 82 रन की पारी खेली है। काफी अच्छी फॉर्म में आ रहे हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो वो भी अच्छा है, 32 की एवरेज से चार इनिंग्स में 126 रन बनाए हैं। रीसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखोगे तो आप यहाँ देख सकते हो कि रन्स में पिछले कुछ मैचेस में मोस्टली हर एक मैच में इनको स्टार्ट मिली है, इन्होंने काफ़ी बारी उन्हें अच्छे स्कोर में भी कन्वर्ट किया है। ऑलराउंडर सेक्शन में चलते दोस्तों तो यहाँ पे रहेंगे बैस डी लीडे, netherlands के मिडिल ऑर्डर में आने वाले और राइट आर्म पेसर इनके। ब्रेक थ्रू सीजन था इनका आईसीसी ओडीआई वर्ल्ड कप जो हुआ था लास्ट ईयर, काफ़ी अच्छी ऑलराउंडर परफॉर्मेंस इन्होंने दी थी दोनों बैटिंग बॉलिंग से, उसके बाद भी अच्छी परफॉर्मेंसेस देते आ रहे हैं। इस साल की बात करें तो बैटिंग एवरेज 27 का रहा है, बॉलिंग स्ट्राइक रेट रहा है 18.6 का। इनके लास्ट दस इनिंग्स अगर आप देखोगे बैटिंग वाइज तो वहाँ पे भी आप देखोगे कि स्टार्ट्स मिली है बारिंग वन और टू इनिंग्स, तो बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको कॉन्ट्रीब्यूशन ये देंगे। नेक्स्ट होंगे लोगन वैन बीक, netherlands के राइट आर्म पेसर है, कंसिस्टेंट विकेट टेकर है। पिछले दस टी ट्वेंटीज में केवल एक बारी विकेटलेस गए हैं। अगर आप देखोगे इनके पिछले दस टी ट्वेंटीज आप देख सकते हो दो बारी थ्री फर निकाला है, काफ़ी बारी टू फर्स भी निकाले हैं, केवल एक ऐसा मैच था जहाँ पे इन्हें कोई विकेट नहीं मिली थी। नेक्स्ट होंगे दीपेंद्र सिंह एरी जो कि है नेपाल के मिडिल ऑर्डर में आएंगे, ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी करते हैं, कोर ऑलराउंडर है नेपाल के, ग्रेट हिटर है lower down the order and consistent wicket taker भी रहे हैं हमेशा से नेपाल के लिए। हेड टू हेड रिकॉर्ड में बैटिंग वाइज 46 की एवरेज से 184 रन हैं छह इनिंग्स में एंड रिकॉर्ड इन टी ट्वेंटीज़ की बात करूं अगर मैं इस साल तो बैटिंग से 360 रन बनाए हैं 30 की एवरेज से, वहीं बॉलिंग से 19 की स्ट्राइक रेट से 14 विकेट्स भी निकाली हैं। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं दोस्तों तो पहली पिक रहेगी विवियन किंगमा, netherlands के राइट आर्म पेसर है। हेड टू हेड रिकॉर्ड में छह विकेट्स निकाली हैं छह इनिंग्स में, एक विकेट एटलीस्ट हर गेम में निकालना ये जानते हैं। रिकॉर्ड इन लास्ट टेन टी ट्वेंटीज की बात करें तो उसमें चौदह विकेट्स निकाल चुके हैं सोलह की स्ट्राइक रेट से। तो दोस्तों ये बन गई है हमारी बेस टीम, जहां विकेट कीपिंग सेक्शन में हम लेके जाएंगे स्कॉट एडवर्ड्स को, बैटिंग सेक्शन में कुशल भूर्तेल हो गए, माइकल लेविट हो गए, मैक्स ओदाउद, रोहित पुदेल। ऑलराउंडर सेक्शन में बैस डी लीडे रहेंगे, बैस डी लीडे के साथ साथ लेके जाएंगे लोगन वैन बीक को और दीपेंद्र सिंह एरी को। एंड बॉलिंग सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हम जाएंगे विवियन किंगमा के साथ। सिनेरियो वाइज चलते हैं दोस्तों तो पहला जो सिनेरियो रहेगा वो रहेगा netherlands अगर पहले बैटिंग कर रही है तो, तो हम सीधा बॉलिंग सेक्शन में पिक करेंगे अपने बाकी स्लॉट्स। तो पहले रहेंगे टिम प्रिंगल जो कि netherlands के लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं, काफ़ी अच्छी बैटिंग और बॉलिंग फॉर्म दोनों में आ रहे हैं। लास्ट गेम जो इस वेन्यू पे हुआ था यूएसए और कनाडा, जो हाई स्कोरिंग एनकाउंटर था एंड बॉलर्स को इतनी हेल्प नहीं मिली थी, बट ये गेम जो है डे गेम होने वाला है according to the local time. And day games में हमने देखा है कि सेकेंड इनिंग्स में ड्यू नहीं होती है and spinners can extract some help. While batting first भी इनके पास ज़्यादा मौका रहेगा ज़्यादा डिलीवरीज फेस करने का, सो ईदर वे इस सिनेरियो में ये ज़्यादा फिट होते हैं। पर जिस फॉर्म में आ रहे हैं अगर आप इन्हें एज अ सेफ पिक रखना चाहते हैं तो आप इन्हें एज अ सेफ पिक भी रख सकते हैं।
लास्ट जो पिक लेके जाएंगे वो होंगे अविनाश बोरा, नेपाल के राइट आर्म पेसर हैं, डेथ बॉलर हैं एंड बॉलिंग फर्स्ट करते हुए डेफिनेटली ज़्यादा यूजफुल रहेंगे। आप इनका देखोगे रिकॉर्ड इन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल इस साल तो बॉलिंग फर्स्ट 14.6 का स्ट्राइक रेट रहा है, जो कि बढ़ के 28 का हो जाता है बॉलिंग सेकंड। दूसरे सिनेरियो की बात करूँ जहाँ नेपाल पहले बैटिंग कर रही होगी तो यहाँ बॉलिंग सेक्शन में आप नेपाल के राइट आर्म पेसर सोमपाल कामी के साथ जा सकते हैं। ऑल्दो डेथ बॉलर है एंड कंसिस्टेंट विकेट टेकर रहे हैं, बट ये बॉलिंग सेकंड करते हुए and after five innings he is yet to pick up a wicket जो कि बॉलिंग फर्स्ट आई हो इस साल। तो आप देख सकते हो उनका record in T twenty international since 2023 bowling second का एवरेज और स्ट्राइक रेट फार बेटर रहा है। एंड सिमिलरली इस साल की अगर मैं बात करूँ तो बॉलिंग फर्स्ट जैसे मैंने आपको बताया पांच इनिंग्स में एक भी विकेट नहीं निकाली है, बट बॉलिंग सेकंड पांच इनिंग्स में छह विकेट्स इन्होंने निकाली। लास्ट पिक जो रहेंगे वो रहेंगे पॉल वैन मीकरम, जो कि है netherlands के right arm pacer, death bowler हैं and likely to take more wickets in this scenario. नौ विकेट जो इन्होंने सिंस 2023 निकाली हैं टी ट्वेंटीज में, उसमें से पांच आई हैं फिफ्टींथ और ट्वेंटियथ ओवर्स में से, making him a wicket taking bowler in the end. Last series की बात करें जो Netherlands tri nation T twenty international series हुआ था, उसमें पांच विकेट्स निकाली थी तीन इनिंग्स में, जिसमें से चार विकेट्स अगेन बॉलिंग फर्स्ट आई थी। इनका रिकॉर्ड इन टी ट्वेंटीज भी देखोगे सिंस 2023 तो बॉलिंग फर्स्ट फार बेटर रहा है, छह इनिंग्स में सात विकेट इन्होंने निकाली है। तो दोस्तों बन गई है सिनेरियो वाइज भी हमारी दोनों टीम्स। फाइनल टीम आपको VUSport की ऐप पे मिलेगी, जिसका लिंक है पिन कमेंट में डिस्क्रिप्शन में। एंड अगर आप लिंक यूज़ करके ऐप डाउनलोड करते हो या रेफरल कोड यूट्यूब 24 यूज़ करके करते हो तो हम रोज़ तीन लकी गिव अवे विनर्स डिसाइड करते हैं जिन्हें वीकली सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री में मिलता है VUSport का। कल के जो विनर्स हैं ये आपके सामने, एंड आप भी इनमें से कोई एक हो सकते हो, तो जल्दी से डाउनलोड कर लो। जीएल पिक्स की अगर मैं कुछ बात करूँ, कुछ हटके आप अपने ग्रैंड लीग्स में करना चाहते हो तो आप नेपाल की साइड से आसिफ शेख या केसी करण को ट्राई कर सकते हो एंड netherlands की साइड से विक्रमजीत सिंह के साथ जा सकते हो। सेफ कैप्टनसी चॉइसेस की बात करें दोस्तों तो हम यहाँ पे जाएंगे तीनों हमारे allrounders Bas de Leede, Dipendra Singh Airee, Logan van Beek के साथ एंड इसके साथ साथ रोहित पटेल। अगर मैं बात करूँ डिफरेंशियल कैप्टनसी चॉइसेस की तो हम यहाँ जाएंगे कुशल भूर्तल के साथ, माइकल लेविट के साथ और विवियन किंगमा के साथ, specially when he is bowling first. तो दोस्तों ये था हमारा आज का प्रीव्यू। बने रहेगा VUSport के साथ बाकी सारे वर्ल्ड कप के गेम के प्रीव्यूज के लिए। मैं आपसे जल्द मिलूंगी नेक्स्ट फैंटेसी प्रीव्यू के साथ। Thank you so much.